दोस्तों, hindiaudiobookknowllege में आपका स्वागत है। तो बात करते हैं पुस्तक आपके अवचेतन मन की शक्ति से आगे। इस पुस्तक के चौथे अध्याय, हमारा स्वसंवाद किस तरह हमारी अवधारणाओं को बनाता है। अगर इसके पहले के तीन अध्याय आपने नहीं सुने तो भी सुन लें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। इस अध्याय में इस अध्याय में हम पढ़ेंगे कि हमारी अवधारणाएँ किस तरह बनती हैं और उनका हमारे निर्णयों और उन निर्णयों के परिणामों पर क्या प्रभाव पड़ता है, अर्थात हमारी awdharnayen उन्हें किस तरह प्रभावित करती हैं। इन अवधारणाओं का निर्माण हमारी इस समझ के साथ शुरू होता है कि हम स्व अवधारणाओं की शक्ति को जानते हैं और यह भी समझते हैं कि ये awdharnayen वास्तव में हमारे जीवन को निर्देशित करने वाला तंत्र है, जो जीवन के किसी भी क्षेत्र में हमारे प्रदर्शन को सकारात्मक या नकारात्मक रूप से प्रभावित करता है। हम बेहद जटिल और बहुआयामी प्राणी हैं। हम जीवन में कई सुविधाओं का उपभोग करते हैं और हमारे लिए इन सुविधाओं को प्राप्त करने के कई अन्य तरीके और तकनीक होती हैं, जिनके बारे में हमें किसी स्कूल में नहीं पढ़ाया जाता। इसीलिए हम में से अधिकतर लोग सारा जीवन अनभिज्ञता में ही काट देते हैं और यह जान ही नहीं पाते कि हम आज जो हैं वो कैसे बने हैं, और इससे भी महत्वपूर्ण यह कि हम आज जो हैं उस स्थिति में रचनात्मक बदलाव लाकर जीवन के उन क्षेत्रों में सफलता प्राप्त कर सकते हैं जो हमारी दृष्टि से कमजोर रह गए हैं, मगर जिनमें सफल होने की इच्छा हमारे मन में है। सरल रूप से कहा जाए तो अधिकांश लोग यह नहीं जानते कि बदलाव किस तरह लाया जाए और इस कारण से वे अपने मन में इस मंत्र को जपते रहते हैं कि मैं ऐसा ही हूँ, और इसके लिए वे ईश्वर के आशीर्वाद का आभार भी मानते हैं, मगर वे यह नहीं जानते कि वे अपनी कमियों को ढकने की कोशिश कर रहे होते हैं और वे सारा जीवन इसी तरह से काट देते हैं। जैसे ही हम स्वयं को अपने नकारात्मक विचारों और सीमित सांस्कृतिक दायरों की मूर्छा और सम्मोहन से बाहर लाते हैं और स्वयं को पुनः नए विश्वासों से सम्मोहित करते हैं, हम अपने मस्तिष्क का दायरा बढ़ा सकते हैं और यह दायरा हमारे पुराने दायरों की तुलना में बृहद और विस्तृत होगा। तो आइए जरा पीछे चलें और जांचें कि हम जैसे हैं वैसे हम बने किस तरह।
हमारे पहले दो साल हम सभी असीमित क्षमता के साथ जन्मे थे। यह कहने से मेरा आशय है कि उस समय हमारे पास ऐसा कोई विचार नहीं होता कि हम यह नहीं कर सकते। पहले दो वर्ष हमारे जीवन के और विकास के सबसे महत्वपूर्ण वर्ष होते हैं। चूँकि उस समय हम बोल नहीं पाते, अतः हमारे पालक हमारे पालक हमें यह नहीं कहते कि हम क्या नहीं कर सकते हैं या हम अधिक तेजी से विकास कर रहे हैं। इन दो सालों में हम चलना, कपड़े पहनना, खाना आदि सीखते हैं और भाषा सीखते हैं। हालाँकि उस समय हमारे पास सीमित शब्दकोश होता है, फिर भी हम यह समझने लगते हैं कि माता-पिता हमसे बात कर रहे हैं, कुछ कह रहे हैं। हमारा मस्तिष्क पाँच विद्युतीय भाषाएँ बोलता है। मैंने डॉक्टर ली पुलोस से उनकी कार्यशाला में निम्न बातें सीखी, जो कि है, जन्म से लेकर दो वर्ष की आयु तक हमारे मस्तिष्क की तरंगे डेल्टा तरंगे एक दशमलव पाँच से चार हर्ट्ज होती हैं। दो साल से छह साल तक ये तरंगे थीटा तरंगों में चार से आठ हर्ट्ज बदलती हैं। छह से बारह वर्ष के बीच ये तरंगे अल्फा तरंगों में आठ से बारह हर्ट्ज बदलती हैं और बारह साल से ये बीटा तरंगों में बारह से चालीस हर्ट्ज बदलती हैं। जब किसी व्यक्ति को सम्मोहित किया जाता है तो क्या होता है? उसके मस्तिष्क की तरंगों की गति धीमी हो जाती है, थीटा से अल्फा के बीच। सम्मोहित अवस्था में मस्तिष्क तरंगों की गति सात दशमलव तीन हर्ट्ज होती है। इसका अर्थ है दो वर्ष से लेकर बारह वर्ष तक की अवस्था में हम सबसे अधिक सम्मोहित किए जाने वाली अवस्था में रहते हैं। क्यों? क्या यह वह अवस्था नहीं होती जहाँ हमारे विश्वास आकार ले रहे होते हैं और आत्मसम्मान और स्व awdharnayen बन रही होती हैं? अतः जैसे ही हम अपने आप को अपने अंदर जमे नकारात्मक विचारों के सम्मोहन से मुक्त करते हैं और सकारात्मक सुझावों को स्थान देते हैं, हम अधिक शक्तिशाली विचार तैयार करते हैं। पांचवी विद्युतीय भाषा गामा तरंगे होती हैं, जो प्रदर्शन का उच्च स्तर 40 से 200 हर्ट्ज होता है।
हम दो स्रोतों से सीखते हैं। जब हम छोटे बच्चे होते हैं तो हम मुख्यतः दो स्रोतों से सीखते हैं। पहला, हम अपने पालकों के अनुकरण द्वारा सीखते हैं। क्यों? हमारे पालक हमारे लिए प्रेम का पहला स्रोत है। बचपन में हम अपने पालकों से ढेर सा प्यार चाहते हैं और इसके लिए हम वे सारे काम करते हैं, ऐसा व्यवहार करते हैं जिनसे उन्हें खुशी हो। जब हम अपने पालकों को खुश करते हैं तो हमें किसी तरह का पुरस्कार मिलता है। दूसरा, हम सुविधा की ओर जाते हैं और असुविधा से दूर भागते हैं। आधारभूत बात यह है कि हम जब इस दुनिया में आते हैं तो हम किसी खाली बर्तन के समान होते हैं। हमारी जिज्ञासाएँ अनंत होती हैं और सीखने की इच्छा प्रबल होती है। दो साल के होते होते हम कुछ शब्द सीख लेते हैं और धीरे धीरे प्राथमिक रूप से भाषा का आधार निर्माण होने लगता है। हमें मिलने वाली सारी सूचनाएँ या इनपुट हमें अपने पालकों या भाई बहनों से मिलती हैं। वे हमसे अपनी राय साझा करते हैं कि क्या अच्छा है और क्या बुरा, क्या सही है और क्या गलत। हमें अच्छा बच्चा या बच्ची बनाने के लिए कैसा व्यवहार करना चाहिए या ऐसा क्या नहीं करना चाहिए जो हमें गंदा बच्चा बनाए। छह साल के होते होते हम एक मजबूत राय बना चुके होते हैं कि हम कौन हैं, हमारी दुनिया, पालक और मित्र कैसे हैं, और इस समय तक हमारे मन में इन विचारों की भी नींव पड़ने लगती है कि हम किन क्षेत्रों में अच्छे हैं और किन में अच्छे नहीं हैं। महत्वपूर्ण, इन सब बातों का इससे कोई लेना देना नहीं होता कि हम वास्तव में कौन हैं। सारी बात इस पर आकर टिक जाती है कि हमें किसके जैसा बनना है। हम किसी भी ऐसे विचार के साथ दुनिया में नहीं आते कि हम कैथोलिक बनेंगे या प्रोटेस्टेंट, गणतांत्रिक बनेंगे या प्रजातांत्रिक, चिकित्सक बनेंगे या वकील। इनमें से अधिकांश आंकड़े या सूचनाएँ हम अपने पालकों, भाई बहनों, शिक्षकों, प्रशिक्षकों और वे सब लोग जो उस समय हमारे जीवन में प्रमुख स्थान रखते हैं या जो हमारे लिए जीवन के आदर्श होते हैं जिनसे हमें भय होता है, उनसे ग्रहण करते हैं।
चूँकि हमारे पास इसके विरोध में कोई सूचनाएँ नहीं होती, इसीलिए वे हमें जो कुछ भी बताते हैं हम उसे सत्य मान लेते हैं। इसके बाद हम स्कूल में जाते हैं, जहाँ हमें शिक्षक और प्रशिक्षक मिलते हैं, जो हमें और स्पष्ट रूप से बताते हैं कि हम कौन हैं, हम किसमें अच्छे हैं और किसमें बुरे। हम पहले ही स्वसंवाद के विचार का उल्लेख कर चुके हैं, अतः हमारा स्वसंवाद उनके द्वारा बनाई गई इन धारणाओं को या हमारे अनुभवों द्वारा बनी धारणाओं को पुष्ट करता है। हमारा स्वसंवाद ही हमारी स्व अवधारणाओं को बनाता और तय करता है। अतः हमारी स्वयं के प्रति awdharnayen हमारे माता-पिता या अन्य लोगों द्वारा हमारे लिए कही गई बातों से नहीं बनती, वरन हम उन सूचनाओं का क्या अर्थ लेते हैं और उनके बारे में क्या अनुभव करते हैं, इसके आधार पर बनती हैं। जैसे हम सीखेंगे कि भाषा का उद्देश्य हमारे मन में कुछ चित्रों को बनाना होता है। वे चित्र कुछ भावनाओं के साथ जुड़ते हैं, अतः हमारा आंतरिक संवाद किसी तरह का चित्र और उसके साथ जुड़ी भावनाएँ अवचेतन मन में बनाता है और ये चित्र भविष्य में हमारे व्यवहार को प्रभावित करते हैं। अध्याय सात में हम इन पर और गहराई से बात करेंगे। नीचे लिखी गई पंक्तियाँ नेपोलियन हिल द्वारा लिखी गई पुस्तक Outwitting the Devil, the Secret to Freedom and Success से ली गई हैं। क्या आपने कभी एक पालक को अपने बच्चे के वाक्य को पूरा करते सुना है? क्या किसी पालक को अपने बच्चे का गृह कार्य पूरा करते देखा है? स्कूल में होने वाले विज्ञान मेले याद हैं, जहाँ बच्चों के विज्ञान के प्रकल्प, प्रोजेक्ट बनवाने में पालक मदद करते हैं। माता-पिता ने भले ही उसे नन्हा समझकर उसकी मदद की हो, मगर कहीं भीतर उन्हें ऐसा लगता है कि उनका बच्चा उनकी मदद की प्रशंसा करता है और बच्चे की मदद करने से वे उसकी नज़रों में अच्छे माता-पिता बन जाएँगे। मगर वास्तविकता कुछ और ही होती है। बच्चा सोच रहा होता है कि माता-पिता को ऐसा लगता है कि मैं अकेले यह काम नहीं कर सकता, इसीलिए वे मेरी मदद करते हैं, तो चिंता क्यों की जाए। पालकों की यह अवांछित मदद धीरे-धीरे बच्चे का आत्मविश्वास खत्म कर देती है। बच्चों के काम पर विश्वास रखकर और उन्हें अपना काम स्वयं करने की छूट देकर पालक उनमें अपने लिए सोचने की आदत विकसित कर सकते हैं।
सामान्य रूप से यह समझाने की कोशिश करें कि हमारा स्वसंवाद ही हमारी स्व अवधारणाएँ बनाता है। स्व अवधारणाओं से क्या तात्पर्य है? स्वसंवाद हमारे द्वारा स्वयं को देखने का तरीका है। पारिभाषिक रूप से कहें तो स्वसंवाद उन सारे मूल्य आधारित निर्णयों का औसत होता है जो आपके ऊपर आपके पालकों और अन्य व्यक्तियों द्वारा तब थोपे जाते हैं जब आप बच्चे होते हो। विशेषतः जब आप छोटे बच्चे होते हो तो इस तरह के निर्णय सभी क्षेत्रों में आपके आसपास के लोगों द्वारा आप पर थोपे जाते हैं। हमारे मन में अपने प्रति जो अवधारणा बनती है, वह उन सब एकल अवधारणाओं का योग या औसत होती है जो आपके आसपास उपस्थित लोगों द्वारा हमारे बारे में बनाई जाती है। हमारे पास हजारों एकल awdharnayen हैं। हमारे पास हजारों एकल अवधारणाएँ आती हैं। किसी खेल के क्षेत्र में हमारी अवधारणा के अनुसार हम स्कीइंग में अच्छे और गोल्फ में खराब खिलाड़ी हो सकते हैं। मूलभूत कार्यकारी सिद्धांत के अनुसार स्व अवधारणा वह नियमन तंत्र है जो जीवन के हर क्षेत्र में हमारे प्रदर्शन के स्तर को निर्धारित करता है। हमारी स्व अवधारणा और हमारे प्रदर्शन के बीच हमेशा सीधा संबंध होता है। हम में से अधिकांश लोगों को यह सिखाया जाता है कि कड़ी मेहनत करने से ही प्रदर्शन का स्तर बढ़ाया जा सकता है। एक बार हमारा प्रदर्शन अच्छा हो जाता है तो फिर हम जीवन के उस क्षेत्र में आगे उन्नति के बारे में सोच सकते हैं या हम अपनी स्व अवधारणाओं को आगे बढ़ने की अनुमति दें। सौभाग्य से सौभाग्य से यह इस तरह काम नहीं करता। यहाँ हम निर्देशों, प्रशिक्षण और अभ्यास के महत्व को कम नहीं आंकना चाहते, मगर कारण और प्रतिक्रिया में मुख्य रिश्ता यही है कि आपकी स्व अवधारणा ही आपके प्रदर्शन का स्तर निर्धारित करती है। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ जिससे इस बिंदु को विस्तार से समझा जा सकेगा। उन्नीस सौ चौवन से पहले दुनिया के सभी श्रेष्ठ धावक इस बात को सत्य मानते थे कि किसी आदमी के लिए चार मिनट से कम समय में एक मील की दूरी तय करना असंभव है। इसके पीछे का कारण यह था कि आदमी द्वारा स्टॉप वॉच के आविष्कार के बाद पिछले दशकों में हुई हजारों दौड़ में किसी भी व्यक्ति ने छह मिनट से कम समय में एक मील की दूरी तय नहीं की थी।
कई लोग सेकंड के दसवें हिस्से के पास आ गए, मगर समय चार मिनट से कम ना हो सका। और उसके बाद क्या हुआ? उन्नीस सौ चौवन में ब्रिटेन के एक मेडिकल के विद्यार्थी रॉजर बैनिस्टर इतिहास का पहला व्यक्ति बना जिसने एक मील की दौड़ चार मिनट के अंदर पूरी कर ली। तो क्या? तो इसके बाद यह कि अगले तीन सालों में करीब 16 लोगों ने चार मिनट से कम समय में यह दौड़ पूरी की। दौड़ने की मूलभूत प्रक्रियाओं या साधनों जैसे जूते, रेसिंग ट्रैक आदि में कोई बदलाव नहीं हुआ था। तकनीक या प्रशिक्षण में भी कोई बदलाव नहीं था। केवल इस स्व अवधारणा को हटाया गया था कि यह दौड़ चार मिनट में पूरी नहीं की जा सकती। खेल गतिविधियों में हिस्सा लेने वाले खिलाड़ियों का एक सा या बेहतर होता प्रदर्शन स्व अवधारणा का बढ़िया उदाहरण है। बेसबॉल के खेल में हीटर या बल्लेबाज के बैटिंग का एक औसत होता है और पिचर या रन बनाने वाले का एक औसत होता है और अधिकतर इन खिलाड़ियों के खेल के परिणाम एक से ही रहते हैं। ऐसा उनकी स्व अवधारणा के कारण होता है। जब वे अपने औसत से अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो उन्हें कहा जाता है कि वे अपने फॉर्म में हैं या बेहतर समय में हैं, और जब उनका प्रदर्शन औसत से कम हो जाता है तो कहा जाता है मंदी में है या फॉर्म में नहीं है। ऐसा ही कुछ गोल्फ के खिलाड़ियों के साथ होता है। खेल की सारी बाधाओं के साथ उनका प्रदर्शन भी एक सा रहता है। हम जब अपनी स्व अवधारणा से अधिक अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो हम उसे अच्छा समय या फॉर्म बताकर उसके महत्व को कम क्यों करते हैं? क्योंकि जैसे कि हमने पहले भी कहा कि हमारी स्व अवधारणा हमारे लिए नियामक कारक होती है और वह हमारे प्रदर्शन को तय करती है। याद रहे, हमारी स्व अवधारणा का अर्थ है कि हम स्वयं को जीवन के किसी क्षेत्र में किस तरह देखते हैं। जैसे ही यह चित्र सकारात्मक या नकारात्मक रूप से बदलता है, हमारी अवधारणा बदलती है और उसी के अनुरूप हमारे प्रदर्शन का स्तर भी सकारात्मक या नकारात्मक रूप से बदलता है। यदि हम अपने प्रदर्शन को बेहतर बनाना चाहते हैं तो हमें अपनी स्व अवधारणा को बदलना होगा।
हम अपने अंदर इस तरह की प्रतिक्रिया विकसित कर लेते हैं जो हमें उस स्तर तक पहुँचने में जो हम वास्तव में हैं, हमें वह बनाने में बाधा उत्पन्न करती हैं। जैसे जैसे हम इस पुस्तक के साथ आगे बढ़ेंगे, हम आपको वे तकनीकें बताएँगे जिनके आधार पर आप स्वयं के बारे में संपूर्ण सूचनाएँ एकत्रित कर पाएँगे कि आपको अपने अंदर क्या अच्छा लगता है, क्या खराब, आप स्वयं किस क्षेत्र में अच्छा व किसमें कमज़ोर मानते हैं। साथ ही व्यवहार के कुछ तरीके भी जान सकेंगे जिन्हें आप बदलना चाहेंगे। जैसे ही हम उन बातों के बारे में जान पाएँगे जिन्हें हम बदलना चाहते हैं या उनमें भिन्नता लाना चाहते हैं, फिर हम धीरे-धीरे उन तरीकों और तकनीकों के बारे में जानेंगे जो हमें इन सभी परिवर्तनों को बहुत थोड़े से प्रयास से ला पाना संभव बनाएँगी, जिसकी हमने कल्पना भी नहीं की होगी। परिवर्तन किसी भी तरह से बुरा शब्द नहीं है और इसके साथ आपको असहज महसूस होने की कतई आवश्यकता नहीं है, जैसा कि हम हमेशा सोचते हैं। आइए अब हमारे अवचेतन मन की शक्ति को और गहराई से देखने, समझने का प्रयास करते हैं और चेतन तथा अवचेतन मन के आपसी संबंध पर गहरी समझ बनाने का प्रयास करते हैं। ओके दोस्तों, इसी के साथ ये अध्याय समाप्त होता है। मिलते हैं आपसे इसके अगले अध्याय, पाँचवें अध्याय, आपके अवचेतन मन की चमत्कारी शक्ति में और किसी अन्य वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।